इस ठंड की मार हम इंसानों ने नहीं, इन पौधों ने भी झेला है। और मार्च आने वाला है, फरवरी ख़त्म होने वाला है और ऐसे में हम क्या करें कि हमारे डोरमेंसी से आए हुए प्लांट फिर से खिल उठे और क्या केयर करें कि इसमें फिर नई जान आ जाए। तो स्वागत है Garden Tips By Sandhya में व्यूवर्स। तो आज हम मैं आपके साथ नए अपडेट के साथ ये लाई हूँ कि हमारे डोरमेंसी में आए हुए प्लांट को कैसे रिकवर करें। तो व्यूवर्स, जितने भी प्लांट लेगी से हो गए हैं, अनहेल्दी से हो गए हैं, उसके पत्ते पीले पड़ गए हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल उन सारे प्लांटों की आप प्रूमिंग कर दें और प्रूमिंग करने के बाद अच्छे से मिट्टी की गुड़ाई कर ले। पहला प्रूमिंग, दूसरा मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर ले और बचे हुए जो आपके प्लांट है ना उसको अच्छे से कट करके साफ फंगीसाइड के लगाने के बाद आप उसे फिर से आप लगा दें ताकि आपको एक प्लांट से कई प्लांट में मिल जाए। बेगनविशिया का खासियत यही है ना वीवर्स की जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाएगी ये प्लांट उतने ही ज़्यादा ग्रोथ करता है और काफ़ी हेल्दी और ये अच्छा इसके लीफ भी काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। तो मैं क्या की, देखिए वीवर्स, इसे कट की, मिट्टी की गुड़ाई और गुड़ाई करने के बाद साफ फंगीसाइड के साथ मैं लगा दी कि तरह किसी तरह का कोई भी फंगीसाइड इसमें फंगस अटैक ना करे। और मैं इसमें एक थाईमेट पानी में मिलाकर मैं थोड़े से इसे वाटरिंग भी कर दी हूँ। थोड़े से मैं इसमें नीम खल्ली और काउडक भी दी हूँ। वीवर्स, ये हमारा नागचंपा है, इसके सारे पत्ते गिर चुके थे, ये भी प्लांट डोरमेंसी में आ चुका है और जिसके कारण इसमें एक भी पत्ते नहीं बचे हैं। और मैं यहाँ से इसे कट कर दे रही हूँ, बिल्कुल हाफ इसके मैं डाल को कट कर रही हूँ। इससे फ़ायदा ये होगा कि यहाँ से नए सूट्स आएंगे, बहुत सारे ब्रांचेस भी आएंगे और कटे हुए पोर्शन को मैं फिर से मिट्टी में लगा दूँगी। तो कई प्लांट हमारे बन भी जाएंगे और इस, इसमें कई सारे ब्रांचेस भी नहीं आएंगे, तो प्लांट भी जो है वो भी काफ़ी घना हो जाएगा। तो मैं सेम प्रोसेस के साथ इसकी भी गुड़ाई कर ली और मैं इसे रिच फर्टिलाइज़र अभी नहीं दूंगी क्योंकि प्लांट हमारे सॉफ्ट थे, डोरमेंसी में आ चुके थे, ठंड से इनकी हालत ख़राब हो गई थी, इनके रूट भी काफ़ी अच्छे डेवलप नहीं हुए थे। और कटिंग कर लेने से मुझे फ़ायदा ये मिलेगा कि प्लांट जो है पहले ये रूट डेवलप करेगा और उसके बाद ये नए नए ब्रांचेस भी निकालेंगे। तो इसके लिए मैं क्या की कि इसमें थोड़े से काउ डंग मिलाई, साफ फंगीसाइड दी कि किसी तरह का कोई फंगस अटैक हो तो वो भी इसे बचा ले। और थोड़े से मैं नीम खल्ली भी दी हूँ। नीम खल्ली भी वही काम करता है जो साफ फंगीसाइड करता है। लेकिन और कटे हुए पोर्शन में मैं सभी में साफ लगा दी हूँ ताकि फंगीसाइड की किसी तरह का कोई फंगस अटैक ना करे। वैसे ही ये हमारा मोगरा का प्लांट है। मोगरा भी हमारा ठंड में डोरमेंसी में आ जाता है और इसे हार्ड प्रूमिंग करने की ज़रूरत होती है। आप जितने भी प्लांट को हार्ड प्रूमिंग करोगे वीवर्स, उतने ही प्लांट बहुत घना होगा और इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होगी। और प्रूमिंग करने के बाद आप इसकी जो जितने भी ये डाल है ना, आप इसे फिर से लगा सकते हैं। तो वीवर्स आप देख रहे हैं ना कि इतनी ठंड थी कि मिट्टी प्रॉपर नहीं सूखने से एक लेयर काई की लग गई थी मिट्टी में और उसे अच्छे से गुड़ाई करने के बाद नीम खली, काउडंग और साफ फंगिसाइड मिलाकर मैं इसमें फिर से डाल दे रही हूँ। सारे प्लांट में मैं गुड़ाई करने के बाद अभी दे रही हूँ ताकि प्लांट जो है वो रिकवर हो जाए और इसके रूट्स भी बहुत अच्छे डेवलप हो जाए। और उसके बाद मैं फिर से इसे रिच फर्टिलाइज़र भी दूँगी और मैं इसके सारे कटिंग को इसमें वापस से फिर से लगा दे रही हूँ। और ताकि मोगरा जो है ये अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक काफ़ी अच्छा ये फ्लावरिंग करता है और इसकी खुशबू भी भीनी भीनी बहुत अच्छी होती है वीवर्स। और ये वाइट कलर का काफ़ी अच्छा मोगरा फ्लावर करता है। तो वीवर्स, जाड़े में खिलने वाले फूल तो आपके गार्डन में शोभा बढ़ा ही रहे हैं, लेकिन गर्मी के भी फूल होते हैं और मुझे गर्मी में भी हम सभी को फूल चाहिए होता है वीवर्स। तो ऐसे में हमें अपने परमानेंट प्लांट की केयर भी ज़रूरी होती है। वीवर्स, अभी अब हम हमारा ये chrysanthemum है जिसे गुलदावदी के नाम से या मोती फूल के नाम से भी आप लोग जानते हैं। तो अब इनकी सीज़न धीरे धीरे ख़त्म हो रही है और ये मेरा एक ये भी Aglonima है और देख रहे हैं ना वीवर्स, इसमें कुछ कुछ घास जम गए थे, मैं उसे हटा के और इसे भी गुड़ाई कर दी हूँ ताकि इसकी मिट्टी जो है अच्छे से सूख जाए और इसके जड़ों में नमी और हवा लगने लगे, जिससे ये प्लांट अच्छे डेवलप हो जाए। तो जाड़े के प्लांट तो आपके गार्डन में शोभा बढ़ा ही रहे हैं और गर्मी में भी खिलने वाले पौधे का देखभाल ज़रूरी है। ये अब आइस प्लांट है, ये बहुत आ, कम केयर में चलने वाला। और ये मेरा स्ट्रॉबेरी है, मैं स्ट्रॉबेरी में मुझे खस नहीं मिला तो ये गाय को जो चारा खिलाते हैं मैं उसे ही इसमें डाल दी हूँ, जिससे इसके डाल में फंगस ना लगे। और ये मेरा आइस प्लांट भी काफ़ी अच्छा ग्रो कर गया है। इसमें भी मिलीबग का अटैक होता है, जिसके कारण इस पर भी स्प्रे करना होता है। वीवर्स, जाड़े की फूल हो या गर्मी की फूल हो, दोनों को ही केयर बराबर ही करना होता है। तो आई होप कि आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Okay viewers, bye bye.